कि अपने विचारों को या अपने थौंट्स को स्टीर कैसे करें उसके बारे में आपसे मैं आज बात करने वाला हूं कुछ माहराष्ट में अक्वानाकपुर मूंबई या प्रैक्टिस करता हूं काफी सारे लोग हमें फोन के ऊपर कंसल करतें कॉंसेलिंग करतें और गुष्टे रहें इसके बारे में जब को बोलता हूं तो मैं सोचा आपकी साथ में में शेयर करो क्या है कि हमको कफी सारे thoughts आते रहते हैं दिमाग में और वो thoughts कुछ अतीत के बारे में past के बारे में thoughts काफी सारे आते रहते हैं काफी सारे thoughts जो है वो भविश्य के बारे में आते हैं future के बारे में आते रहते हैं तो कुछ thoughts फ्यूटरे के बार में जब आते हैं तो उसके बारे में फिर सिंत बॉस मुझे लगती है एंगजाइटि होती है टेंशन होता है भरी होती है जब भाएस के बारेमेने यह करना चाहिए था वो करना चाहिए था ऐसा क्यों नहीं किया दुख हो जाता है और फिर एक के पीछे एक थौट आते रहते है पीछा करते रहता है एक थौट उसे थौट को और वो निकलते रहते है क्या ये थौट को मैं स्तीर कर सकता हूं जो एक थौट मेरे मंद में आया उस पर इस तीसरा थॉट का बात मुझे मौलूम ही नहीं पढ़ता वो दूसरे वाले को बाहर फिक देता है वह वहां रहता है फिर ऐसे चालू रहती शुरूम खला यह सिरीज चालू रहती थॉट्स की कि मुझे focus करना है तो मुझे वह focus होता नहीं है कि यह यह थोट साते रहते है वह मुझे जगा focus ही नहीं करने दीग तब करने तो कर्णे चन्रैय। और concentration तब होंगा जब एक थोट मेरे दिमाग में स्तीर रहेगा सोगे थोटिंद से वाक्तर बनने का है और मुझे बहुत पढ़ाई करने की तो यह thought crime 24 वार 7 समझे मेरे दिमाग में रहता है 2400 गंटे कि मुझे डॉक्तर बनने का है बहुत पढ़ाई करने की है इसलिए मुझे नीट क्रेक करने की है और अच्छे मर्क Eu holding aівाक activator की जरूदि नहीं पड़ेगी किसले मुझे बोलने कामें नहीं पड़ेगा और बच्चो को यह बार बार क्यों बोलना पड़ता कि यह मुझे दॉक्टर बनना मुझे सी ए सी बंना है मुझे इंजिनिर बनने का है जिसके लिए श्राद केद्ट कमानेे दिप Pacific West Watch करने जाता है कि मुझे करन मों फौकस कर कर सकेंगे कॉन्सेन कर सकेंगे कोई चीज के ऊंपर और फिर जो आवह houses legit कि हमको मालू हां कि हम्पीचर दो घंटिंगा देख रहे एक सिनेमा देख रहे है या मूवी देख रहे है तो मूवी में हम वहाँ पूरा दो घंटे लगा रहे थे क्योंकि वह स्टोरी चालू रहती है वह स्टोरी चालू जब रहती है तब भी हम हमारे जीवन से उसको इ Tucson रएता टो हम वह स्टोरी चालू है तो बहूं कि रहते हैं कि था करेए कि काम के उपर में मतलब जो थौट आ रहा है उससे मेरा काम निकलेंगा कोई action दिखेंगे कोई कर्म दिखेंगा मुझे मैं वो कर रहा हूं थौट स्तिर है काम वो ही कर रहा हूं मेरा concentration focus जो है वह हो रहा है और मुझे अच्छा output मिलेगा वैसा देखा जाये तो जो थौट जो है maximum negative thought है हम तो मूल तहा हमारे दिमाग में negative thought आते रहे हैं मतलब हमने positive सोचा कि positive thought आना चाहिए तो वो positive thought रहता नहीं है वो कुछ समय के बाद में positive thought को negative thought कब replace करता मौलू मिन पढ़ता और फिर एक के पिछे एक negative हम तो बूपे जाते हैं हम तो expert है काई में negative thoughts में रहने के लिए मतलब वो जो भी uncontrolled है negative thoughts आते रहते हैं और वो कब positive को displace कर देंगे पता ही नहीं चलता और फिर negative से हम पूरी energy drain हो जाती है अपना juice guarantee warranty सब निकल जाती है तब हम को यह देखना पड़ेंगा कि यह negative thought और कभी-कभी ऐसा हो जाता है कि negative thought आ रहा है हम control नहीं कर पाते का घटना हो जाती है अभी ह हमारे पास में एक patient आया है उसका उसके पत्नी को मतलब वो उसकी पत्नी service करती है उसके पत्नी को उसने उसके boss के साथ में office के बाहर निकलते समय देखा वो उसको लेने के लिए गाया था office में वापस शाम के समय कि वो उसको घर पे ले जाना और उस साथ में चल रहे थे और साथ में चल रहे थे वो इतने ऐसे पांस में थे कि उसको लगा कि इनका physical contact अभी हो गया जब पांस में चल रहे है तो इसके दिमाग में थाट आगया कि इसका मतलब यह है कि इनका कुछ ना कुछ problem होंगा लखड़ा होंगा इसने इसके दिमाग में उसका कुछ meaning लगा दिया कि मेरे पत्नी के संबन इसके boss के साथ में है अब वो थाट इतना बड़ा इतना बड़ा हो गया इतना बड़ा हो गय अब उसने पत्नी ने वहां से राजना में दिया, रिजाइन कर लिया, क्योंकि इसको इतना डिस्टर्ब है कि नहीं, तेरे संबन तेरे बास के साथ में है, उसने तुरन दूसरे दिन रिजाइन कर दिया, और तभी भी, अभी छे मेने हो गए, ये घटना को, और तभी भी उस आकर वो थौट ही आ रहे, तो ऐसा काफी सारे निगेटिव थौट एकाती, मुवी हम देखते है, वो मुवी के ऐसे कुछ गंदे-गंदी विचार या गंदे-गंदी सीन होंगे, वो अपने दिमाग में नहीं चाहत होंगे, वाइलन्स के सीन होंगे, वो ही बार-बार-बा और मुक्ति कैसे पाना है, मुक्ति यह है कि आप अपने खुद के लिए टाइम निकालो, रोज अपने खुद के लिए टाइम निकालो, पांच मिनिट, दस मिनिट, दस समेंट पन्धरा मिनिट, और अपने thoughts को जबत ऊपसे थाट्स को देखो, वाच करो, जब उसको आप वाच करेंगे, धीरे-धीरे-धीरे-धीरे-धीरे-धीरे-धीरे-धीरे-धीरे-धीरे-धीरे-धीरे-धीरे-धीरे-धीरे-धीरे-धीरे-धीरे-धीरे-धीरे-धीरे-धीरे-धीरे-धीरे-धीरे-धीरे-धीरे-धीरे-धीर चलू करेंगी एक जो ठ्ट इसको ऑठ्ट करेंगे और उसकी प्रैक्टिस करेंगे दिरिट एशल हो जाएंगा कि वह ठॉट अपने दमाग में एक कुछ समय तक क्यायं रखने के लिए आपकी फ्रेक्टिस जाएंगी वह इदिस तिर हैंगा वो ठट तो तो फिर आपकी productivity भढ़ जाएगे तो watch your thoughts, आपके thoughts उसको watch करो, उसकी practice करो, silence में बैठो, और यह practice आप करेंगे, तो जरूर thoughts कम करने की आपकी practice जितने ज़्यादा बढ़ते जाएगे, उतने ज़्यादा thoughts, negative thoughts कम होते जाएगे, और आपकी उत्पादन ख्षिलता, उत्पादन शेर करो, और बेर आइकॉन जबाता है, उसको click करो, ताकि मेरे वीडियो की notification आपको सबसे पहली बार आ जाएगे, हमारा mission जो है हुआ है, सबके लिए मानसिक, स्वास्ट चरवेशन मुक्त भारत, इसमें आपका भी हात लग जाएगा, thank you for watching.